यूनिफॉर्म सिविल कोड यूसीसी पर बीएस्पी की क्या परतिगिरिया है उसके समंद में बीएस्पी का ये कहना है कि यहां विशाल आबादी वाले अपने भारत देश में हिंदू, मुस्लिम, सिख, किसाई, पार्शी वे बहुत आदी इन विभिन धर्मों को मानने वाले लोग रहते हैं जिनके हर मामले में रहन सैन वे जीवन शैलियादी के अपने अलग-अलग से तोड तरीके नियम अबम रसन रिवाजे हैं जिसे नजर अंदाज नहीं किया जा सकता है लेकिन वहीं दूसरी तरफ ये बात भी काफी हद तक सोचने वाली हैं कि यदि यहां सभी धर्मों के मानने वाले लोगों पर हर मामले में एक समान कानून लागो होता हैं तो उससे देश कमजोर नहीं बलकि मजबूती होगा साथी लोगों में आपसी संप्रदाइक सत्भाव्वे भाईचारा आदी भी पहदा होगा ये बात भी कई हद तक सही हैं जिसे खास ध्यान में रखकर ही भारते सविधान की धारा 44 में समान सिविल सहिता यानि की यूनिफोर्म सिविल कोड यू सी सी को बनाने पर प्रयास वरनित है उसका जिक्र की आ गया है लेकिन इसे जवरन थोपने का प्रवधान बाबा साब डॉक्टर भीमराब अम्मेड करके सविधान में निहित नहीं है और इसके लिए जागरुकता वैं आम सेमती को स्रेश्ट माना गया है जिस पर अमल ना करके अब इसकी आड में संकिर्ण स्वात की राजनिती करना देश हित में सही नहीं है जो इस समय की जा रही है क्योंकि सविधान की धारा 44 में तो समान सिविल सहिता बनाने का प्रयास तो वरनित है लेकिन इससे थोपने का नहीं इसलिए इन सब बातों को खास ध्यान में रख कर है तब फिर बीजेपी को देश में यूशी सी को लागू करने के लिए कोई कदम उठाना चाहिए था इसके साथ ही यहां मैं ये भी कहना चाहूंगी कि हमारी पार्टी समान सिविल सहिता यानि की यूशी सी को लागू करने के विरुद नहीं है बलकि भाजपावे इनकी सरकार के इसको देश में लागू करने के तोड तरीकों से सहमत नहीं जिसमें सर्वधर्म हिताय वे सर्वधर्म सुखाय की नहीं बलकि इसकी आड में इनकी संकीर्ण स्वार्थ की राजनिती ज़्यादा देखने को मिल रही है जो उचित नहीं है जबकि इससे उपर उठकर तब सरकार को इसे लागू करना चाहिए तथा नहीं इसमें कोई धार्मिक पक्षपात होना चाहिए और जदी भाजब्पा सरकार ऐसा कुछ करती है तो तब फिर हमारी पार्टी इस मामले में अपना कोई सकारात्मक रुख अपनाएगी वरना हमारी पार्टी इसका विरोध करेगी जबकि देश्व जनहित में सही तो ये होगा कि इस समय सरकार को अती महंगाई, गरीबी, बेरोजगारी तथा सिक्षा, स्वास्त, सुक, शांती, इस्म्रिदी जैसी बुनियादी जरूरतों के अभाव से तरस्त वे पीडित करोडों महनत कस वे मजलूम देश्वासियों के दुख दर्द पर से ध्यान बाटने में समय संसादन वे उर्जा बर्बाद करने के बजाए उनसे मुक्ती पाने पर ध्यान देना चाहिए जिन समस्याओं से ये लोग देश के आम जनता तरस्त है पीडित है दुखी है लेकिन इस और ध्यान नहीं जा रहा है इससे ऐसा लगता है कि बीजेपी वे इनके सरकार तो अपनी इन सब कम्यों पर से देश की जनता का ध्यान बाटने के लिए हैं तो ये आम चर्चा है कि अब ये लोग ये समान कानून बनाने की बात कर रहे हैं कि वो सब पर लागू हो ये लोग जो है ये बात कर रहे हैं कि यूनिफॉर्म सिविल को लाए जाए और सभी धर्मों पर एक जैसा वो लागू हो तो इससे कुछ ये भी आम चर्चा है लोगों में कि जो इस समय जो परमुक समस्या हैं जिनका मैंने जिकर किया है तो उसकी तरफ सरकार का ध्यान नहीं जा रहा है इससे लोगों में याम चर्चा है कि अपनी इनकम्यों पर जनता का ध्यान डाइवर्ट करने के लिए बातने के लिए ये लोग यूनिफॉर्म सिविल कोड की बात कर रहे हैं कि इसको लाए जाएगा तो लेकिन मैंने बताया कि हमको इसके खलाफ नहीं है लेकिन इस बात को भी ध्यान में रखकर चलना चाहिए हैं कि अपने देश में बिभिन धर्मों को मानने वाले लोग रहते हैं उनके अपने रसम रिवाज है उनके अपनी कारेशा लिए है जनम से लेके मिर्थी तक उनके अपने अलग से तोड़ तरीके हैं तो जब ये कानून बनाए इन सब चीज़ों को भी इनको ध्यान में रखकर चलना चाहिए तो ये भी मेरा इनको ये कहना है बीजिपी को इनक यहीं समात करती हूँ धन्यवाद जय भीम वजय भारत